हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस वर्ल्ड कप के पहले मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा कतर वर्सेस इक्वेडोर के बीच। मैच का वेन्यू होगा कतर, किक ऑफ होगा रात में 9:30 पीएम पे। तो कतर आप जानते होंगे वर्ल्ड कप का होस्ट नेशन है, इनके घर में वर्ल्ड कप खेला जा रहा है। इनका मैच है इक्वेडोर से, जो कि एक साउथ अमेरिकन टीम है और ये टीम साउथ अमेरिकन क्वालिफायर्स में टॉप फोर में फिनिश करके यहाँ पे वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करी है। अब मैं अगर आपको दोनों टीम की फीफा रैंकिंग बताऊं, कतर की 50 और इक्वेडोर की 44 है। बहुत ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन ओवरऑल अगर आप ऑन पेपर देखेंगे ना, इक्वेडोर आपको कतर से ऊपर लेवल की लगेगी, लेकिन यहाँ पे जो मैच है वो कतर के घर में है, होम फैंस होम सपोर्ट पूरा पूरा कतर के फेवर में रहेगा। तो इस वजह से यहाँ पे जो है विनर प्रिडिक्ट कर पाना थोड़ा मुश्किल है। इक्वेडोर ऑन पेपर अच्छी है, कतर को हराने में केपेबल है, लेकिन on the other hand Qatar का भी होम फैंस उनके साथ है, होम सपोर्ट रहेगा। दूसरा उनके पास भी अच्छे प्लेयर है जिनकी रिसेंट फॉर्म अच्छी चल रही है। तो अभी मैं यहाँ पे विनर प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, इस वजह से मैं एक बैलेंस टीम ले आऊंगा स्मॉल लीग में, यानी कि मैं उस टीम में मिक्सअप करूंगा प्लेयर्स का, बिकॉज मैं यहाँ पे किसी टीम को क्लियर कट फेवरेट नहीं कह रहा हूँ, मैं एक वन वन prediction के साथ अपनी जा रहा हूँ। बट अगर किसी एक टीम को बैक करना होगा ना, स्लाइटली मे भी हो सकता है मेरे अकॉर्डिंग इक्वेडोर ये मैच निकाल ले, लेकिन अगर इक्वेडोर ये मैच निकालेगी मेरे अकॉर्डिंग वो उनकी एक नैरो विक्ट्री होगी, वन नील टाइप की विक्ट्री होगी। अगर कतर ये मैच जीतेगी मेरे अकॉर्डिंग कतर दो तीन गोल स्कोर कर सकती है, जिसमें कि एक आध गोल वो कंसीड भी कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं एक बैलेंस टीम बना रहा हूँ, बिकॉज मैं यहाँ पे विनर प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज कहना चाहूंगा ना, इस मैच की फाइनल टीम और इस पूरे वर्ल्ड कप में जो भी फाइनल टीम्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो अगर आपने अभी तक मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो जरूर से जरूर जाके आप पहले Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए। उसका लिंक आपको मिल जाएगा या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4900 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस में इसी Telegram Channel में कवर करता हूं, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। अब मैं आपको दिखाता हूं इनका वाला ग्रुप। तो इस ग्रुप में ग्रुप ए कतर और इक्वेडर के अलावा नीदरलैंड और सेनेगल भी है। मेरे अकॉर्डिंग जहां तक मुझे लग रहा है हाई चांसेस भी इस बात के हैं कि नीदरलैंड इन सभी बाकी तीन टीम से एक लेवल ऊपर है, तो ये आई थिंक टॉप में फिनिश करेगी। जो बाकी तीन टीम है, कतर हो गई, सेनेगल हो गई, इक्वेडर हो गई, इनकी सेकंड स्पॉट के लिए फाइट हो सकती है। तो इस वजह से ये वाला जो मैच होगा इक्वेडर वर्सेस कतर जो अभी हम कवर कर रहे हैं, इसमें जो टीम जीतेगी उसको अच्छा खासा एडवांटेज मिल सकता है या वो टीम के अच्छे चांसेस हो सकते हैं टॉप टू में फिनिश करने के। अब मैं आपको डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे ले आता हूँ। पहले बात कतर की कर लेते हैं। तो यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट तो नहीं है, मैं एक बैलेंस टीम बना रहा हूँ। अगर मैं सिक्स प्लेयर स्मॉल लीग में कतर के पिक करूंगा, मैं पांच इक्वेडोर के भी पिक करूंगा, या वाइस वर्सा अगर मैं पांच प्लेयर इक्वेडोर के पिक करता हूँ, मैं छह कतर के पिक करूंगा, जिससे कि मेरा एक बैलेंस बन जाए। तो पहले बात कतर की करते हैं। तो इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। अल शहीब इनके गोलकीपर होने वाले हैं, थ्री इन द बैक में खेलेंगे अल रावी, खाउकी और हसन इनके तीन सेंटर बैक। इसके अलावा मिगवेल और अहमद इनके दो विंग बैक्स होंगे और ये पांचों प्लेयर आपको मिल जाएंगे Fantasy प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में। बट अभी के लिए मैं एक one one draw score line के साथ जा रहा हूं, तो मुझे क्लीन शीट का दोनों जगह से टीम्स का मतलब मुझे नहीं लग रहा कि किसी की क्लीन शीट आएगी। तो अभी क्या कर रहा हूँ ना, मैं डिफेंडर टोटल तीन ही पिक कर रहा हूँ, या मैं दो डिफेंडर कतर और एक इक्वेडर का ले आऊंगा, या मैं दो डिफेंडर इक्वेडर एक कतर का ले आऊंगा, जिससे कि मेरा एक थोड़ा बैलेंस बन जाए और मैं ज्यादा दोनों टीम्स के मिडफील्डर और अटैकिंग प्लेयर पे फोकस करने वाला हूँ, जो कि इस मैच में वो एक या दो गोल जो ये टीम स्कोर करेगी मोस्ट लाइकली गोल स्कोरर हो सकते हैं। तो अभी यहां से इस, इस टीम से मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे पेड्रो मिगुएल, जो इनके राइट विंग बैक है। ये बंदा इस पोजीशन से अटैकिंग वाइज भी बहुत ज्यादा इंप्रेसिव है और डिफेंसिव वाइज भी बहुत सॉलिड है, तो मैं मिगुएल को श्योरली पिक करके चल रहा हूं। अगर मुझे एक ही चूज करना है मैं सिर्फ इनके साथ जाऊंगा। अगर वैसे तो अभी के लिए मैं इनके दो डिफेंडर ले जा रहा हूं, लेकिन अगर आप एक चूज करते हैं आप मिगुएल को पिक करके चल सकते हैं। सेकंड चॉइस मेरी हसन रहेंगे। हसन हेडर में अच्छे हैं, यहाँ से अंडरलैपिंग रन बनाते हैं जिससे अटैक भी अच्छा करते हैं और ये डिफेंसिव पॉइंट भी बहुत ज्यादा देंगे, टैकलिंग इंटरसेप्शन भी अच्छे हैं। तो इस वजह से मैं अभी के लिए मिगुएल के अलॉन्ग साइड हसन को ही पिक करके चल रहा हूँ। तो फिलहाल ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइस है। कोई कतर को पूरी तरह से बैक कर रहा है, किसी को लग रहा है कतर की क्लीन शीट भी आएगी, कतर अच्छे से मैच जीत लेगी two nil three nil score line से, तो उस केस में आप खाउकी और अहमद को भी पिक कर सकते हैं। आप यानी चार डिफेंडर भी ले जा सकते हैं कतर के। फिलहाल खाउकी मेरी थर्ड चॉइस है, ये भी डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, इनका सिलेक्शन भी आई है। अहमद मेरी फोर्थ चॉइस है, ऑल्दो अहमद ज्यादा अटैक कर सकते हैं जिस पोजीशन में खेल रहे हैं, विंग बैक खेल रहे हैं, लेकिन अभी के लिए मेरी फोर्थ चॉइस है और मेरी लास्ट चॉइस रहेंगे अल रावी। अभी मैं मिगुएल और हसन इन दोनों डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूं। अगर आपको एक ही चूज करना है आप मिगुएल के साथ जाना, वैसे आप चाहे तो हसन के साथ भी जा सकते हैं, कॉल आपका है, लेकिन मेरी नंबर वन चॉइस मिगुएल और मेरी सेकंड चॉइस रहेंगे हसन। मिडफील्ड में आते हैं, बोर्डियोफ खेलेंगे डिफेंसिव मिडफील्ड में। ये बंदा आपको टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट दे सकता है, लेकिन अभी के लिए मैं बोर्डियोफ को इग्नोर कर रहा हूँ। मैं ज्यादा ऐसे प्लेयर पे फोकस कर रहा हूँ जो मुझे यहाँ पे मोस्ट लाइकली गोल स्कोरर नजर आ रहा है, इस वजह से अभी के लिए मैंने बोर्डियोफ को इग्नोर किया है। अब मैं मिडफील्ड से दो प्लेयर को श्योरली पिक कर रहा हूँ। एक है अल हेडोस, जो कि बहुत ज्यादा सीनियर प्लेयर है कतर के लिए, काफी लंबे समय से खेल रहे हैं, क्रिएटिविटी है इस प्लेयर के पास, गोल असिस्ट भी करता है, इनफैक्ट ये कुछ कुछ पेनल्टी भी शेयर करेगा अकरम अफीफ और अलमोज अली के साथ। इस वजह से मैं अल हडोस को श्योरली पिक करो, बहुत बड़ा नाम है कतर नेशनल टीम के लिए और इनका सिलेक्शन भी आई है। मेरी दूसरी चॉइस मिडफील्ड से रहेंगे हातिम। हातिम के भी अच्छे नंबर्स हैं, गोल स्कोरिंग नंबर्स इनके अच्छे हैं, चांस क्रिएट नंबर बहुत अच्छे हैं, ऑन टारगेट भी काफी लेते हैं, इस वजह से मैं हातिम को भी पिक करके चल रहा हूँ। लेकिन अगर आप इक्वेडर को बैक कर रहे हैं तो आप चाहे तो हातिम या अल हेडोस में किसी एक को इग्नोर करके एक एक्स्ट्रा डिफेंडर या एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर इक्वेडर का भी डाल सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैंने अल हेडोस और हातिम इन दोनों को पिक किया है। फॉरवर्ड में मैं अलमोज अली और अकरम अफीफ इन दोनों को श्योरली पिक करूंगा। ये दोनों बेस्ट प्लेयर है कतर के। अगर कतर गोल मारेगी इन दोनों का मोस्ट लाइकली कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन रह सकता है, तो दोनों मस्ट पिक है। अलमोज अली का तो सिलेक्शन भी बहुत आई है, अफीफ का सिलेक्शन कम है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अली से भी ज्यादा जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है अकरम अफीफ है। ये बंदा पास्ट में विलारियाल में भी आया था लोन में, उसके बाद I think sporting गिजोन में भी इन्होंने लोन में खेला था ललीगा में। ये बंदा इनके सारे कॉर्नर किक लेता है, पेनाल्टी शेयर करता है अल हेडोस के साथ। इसके अलावा क्रिएटिविटी भी बहुत है और मेरे अकॉर्डिंग अगर दोनों का गोल असिस्ट नहीं आता तो अकरम अफीफ अलमोज अली के कंपैरिजन में ज्यादा पॉइंट भी दे सकता है विदाउट गोल असिस्ट। अभी के लिए मैंने इन दोनों को ही पिक किया है। अगर आप कतर को बैक कर रहे हैं आप इन दोनों के कॉम्बिनेशन को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं इस मैच में। तो ये कतर की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी जो मैं यहाँ से प्लेयर्स पिक कर रहा हूँ, डिफेंस में मिगुएल और हसन को पिक कर रहा हूँ, मिडफील्ड में मैं पिक कर रहा हूँ एल हेडोस और हातिम को, और मैं फॉरवर्ड में पिक कर रहा हूँ अलमोज अली और अकरम अफीफ, जो कि कतर के दो बेस्ट प्लेयर्स हैं। बाकी पेनाल्टी का क्या है ना, वैसे तो मोस्ट लाइकली इनके पेनाल्टी टेकर अफीफ या हेडोस में से कोई होगा, लेकिन कभी कभी अलमोज अली भी ले लेते हैं। वैसे कोई श्योरिटी नहीं है, किसी मैच में अफीफ ले लेते हैं, किसी में अल हेडोस ले लेते हैं, लेकिन कुछ कुछ मैचेस में अलमोज अली ने भी ली है। तो इन तीनों में इनका कोई भी पेनाल्टी ले सकता है इस वर्ल्ड कप में। बाकी ये मैंने कतर के लिखे हैं स्टेट जो वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स हुए थे उसके, इसमें भी देखिए आप अलमोज अली इनके टॉप स्कोरर थे, हातिम के भी तीन गोल थे और अफीफ के दो गोल और तीन असिस्ट थे। तो ये मैंने आप देख लीजिए इनके वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के जो स्टेट लिखे हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दे रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना होगा हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस में इसी Telegram Channel में कवर करता हूं और पूरा वर्ल्ड कप हम इसी Telegram Channel में कवर करने वाले हैं, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। अब हम बात करते हैं इक्वेडोर की। तो डोमिंगज इनके गोलकीपर होंगे। अभी मैं गोलकीपर डोमिंगज पिक कर रहा हूं क्योंकि मैं रिसेंटली देख रहा था इक्वेडोर ने बहुत ज्यादा अटैकिंग फुटबॉल नहीं खेला है। ऑल्दो ये टीम डिफेंसिव वाइज बहुत सॉलिड है, लेकिन ये बहुत ज्यादा गोल नहीं मार रही है। लास्ट के कुछ सात आठ मैचेस के आप रिजल्ट देखना फ्रेंडलीज और वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के, तो उसमें आप देखना ये टीम जीती भी है तो वन नील ऐसे मार्जिन से जीती है और इन्होंने ज्यादातर गोललेस ड्रॉज ही खेले हैं। इस वजह से मेरे अकॉर्डिंग कतर अपने घर में होम फैंस के आगे एक्स्ट्रा मोटिवेटेड होकर ज्यादा अटैक कर सकती है। मैं गोलकीपर डोमिंगज पिक कर रहा हूं, लेकिन यहाँ पे आप अपना कॉल लेना, आप जो कतर के गोलकीपर हैं अल सईब उनके साथ भी जा सकते हैं, यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग कॉल ले लेना। डिफेंस में खेलेंगे प्रिसियाडो, फेलिक्स टॉरेस, हिंकैपी और स्टुपिनान। अब इस बैकलाइन में आपको एक नोन नेम नजर आ रहा होगा अगर आप प्रीमियर लीग फॉलो करते हैं, वो है स्टुपिनान, जो ब्राइटन के लिए खेलते हैं, बहुत अटैकिंग प्लेयर है और ऑल्दो ब्राइटन में इनको उतना गेम टाइम नहीं मिलता, लेकिन कतर सॉरी इक्वेटर के मेन प्लेयर है ये, यहाँ बहुत ज्यादा अटैक करते हैं, चांस क्रिएट करते हैं, डिफेंसिव वर्क करते हैं, इनफैक्ट एक कॉर्नर किक फ्री किक भी शेयर करते हैं। इस वजह से स्टुपिनान को मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा डिफेंस सेक्शन से। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में एक चीज बताई थी, मैं टोटल तीन ही डिफेंडर पिक कर रहा हूं। अगर मैं दो कतर के पिक कर रहा हूं और मैं यहां से एक ले आ रहा हूं तो सिर्फ स्टुपिनान के साथ में जाऊंगा, लेकिन अगर मैं दो या तीन डिफेंडर यहां से पिक कर रहा हूं उस केस में मैं इनके सेंटर बैक्स को भी इंक्लूड करूंगा, फेलिक्स टॉरेस और हिंकेपी को। हिंकेपी बुंदेसलीगा में खेलते हैं, बायर लेवरकुसन में अच्छा प्लेयर है, मतलब अब इनको यूरोप में खेलने का काफी एक्सपीरियंस हो गया, हेडर में अच्छा है, डिफेंसिव वाइज डिसेंट है, लेकिन फिलिक्स टोरिक्स के डिफेंसिव नंबर बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, इनके टैकलिंग इंटरसेप्शन नंबर अच्छे हैं और ये भी हेडर में अच्छे हैं। तो अगर आपको दो चूज करने हैं, मे बी मैं स्लाइटली टोरिस की तरफ जाऊँ अपना सेकंड डिफेंडर, लेकिन यहाँ पे आप हिंग कैपी को भी पिक कर सकते हैं अलॉन्ग साइड स्टोपिनान। अगर आपको तीन ले जाना है आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं। प्रिचियाडो ये बंदा बेल्जियम प्रो लीग में खेलता है, लेकिन इक्वेडोर में इनको उतना गेम टाइम पास्ट में नहीं मिला है, इस वजह से अभी के लिए मेरी लास्ट चॉइस रहने वाले हैं। फिलहाल मैं सिर्फ स्टुपिनान को पिक कर रहा हूं और मैं दो डिफेंडर पिक कर रहा हूं कतर से। फ्रैंको मिडफील्ड में खेलेंगे, इनके ज़्यादा खास नंबर नहीं है, इनसे बेटर ऑप्शन मिल रहे हैं, मैं इग्नोर कर रहा हूँ। सेम गोज विद ग्रुइजो। ग्रुइजो भी बुंदेसलीगा में खेलते हैं, ऑक्सबर्ग में खेलते हैं आई थिंक। ये एक डिफेंसिव मिडफील्डर है, अगर आपको लग रहा है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा, ग्रुइजो आपको टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट दे सकते हैं, एक डिसेंट ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए मैंने अभी के लिए ग्रुइजो को भी इग्नोर किया है। अब मैं एक प्लेयर को श्योरली पिक करूंगा, वो है मोइसेस काइसिडो। ये भी ब्राइटन के प्लेयर है, स्टुपिनान के अलॉन्ग साइड ये भी ब्राइटन में खेलते हैं और काइसिडो इक्वेडोर में ना और ज्यादा एडवांस रोल में खेलते हैं। ब्राइटन में आपने देखा होगा एक डिफेंसिव मिडफील्ड के रोल में खेलते हैं, लेकिन यहाँ पे ये बंदा रेगुलरली गोल असिस्ट भी करता है, बहुत ज्यादा चांस क्रिएट भी करता है और ये कॉर्नर किक लेता हुआ भी किसी किसी मैच में दिखाई देगा अलॉन्ग साइड प्लाटा एंड स्टुपिनान। इस वजह से क्राइसिडो मस्ट पिक है। अगर मैं आपको इनके वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के स्टेट दिखाऊं, दो गोल और चार असिस्ट भी थे, यानी कि हाईएस्ट असिस्ट गेटर थे अपनी टीम से। तो मैं काइसिडो को श्योरली पिक करूंगा और इनकी अभी जो रिसेंट फॉर्म है प्रीमियर लीग में वो भी बहुत बहुत इंप्रेसिव है। तो इस वजह से मिडफील्ड में काइसिडो मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे इक्वेडोर से। फॉरवर्ड में इबारा को अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ, इनसे बेटर ऑप्शन मिले, इनके रिसेंटली मिनट्स भी एश्योर नहीं थे, तो इस वजह से इनके लिए एक तरीके से स्पॉट भी मेरे पास नहीं बच रहा था। इनको आप जीएल में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। प्लाटा आपको मिडफील्ड सेक्शन में मिलेंगे, ये बंदा ललीगा में खेलता है, if I am not wrong ये रियाल वैलिडोलिड में खेलता है और ये बहुत अच्छा प्लेयर है, ये बंदा गोल असिस्ट कर सकता है और ये मोस्ट प्रोबेबली इनका main choice corner kick taker भी अगर मेना स्टार्ट नहीं करते हैं। और दूसरी चीज ये बहुत ज्यादा ऑन टारगेट भी लेगा, इस वजह से मैं प्लाटा को अभी के लिए मिडफील्ड सेक्शन में श्योरली पिक करके चल रहा हूँ। वर्ल्ड कप क्वालिफायर में इन्होंने भी तीन गोल और दो असिस्ट किए थे। बाकी एनर वेलेंसिया मेन मैन है इक्वेडोर का, अगर आपको याद है तो आज से चार या पांच सीजन पहले वेस्ट हैम यूनाइटेड में खेला करता था, अच्छा प्लेयर है, अभी रिसेंटली टर्किश लीग में भी बहुत गोल मारा है फेनरबाचे के लिए, तो इस वजह से मैं इक्वेडोर के मेन मैन एनर वेलेंसिया को श्योरली रिकमेंड करूंगा। दूसरी चीज है इनका मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है और बैकअप पेनल्टी टेकर है प्लाटा। अगर आप इक्वेडोर को बैक कर रहे हैं तो आप एनर वेलेंसिया को कैप्टन भी कर सकते हैं, उस केस में आप प्लाटा, काइसिडो, स्टुपिनान इन तीनों में किसी को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो ये इक्वेडोर की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। एक प्लेयर का मैं बारे में बताना भूल गया था, वो है स्ट्राडा। स्ट्राडा इनका वर्ल्ड कप क्वालिफायर में टॉप स्कोरर था, छह गोल और दो असिस्ट किए थे, अच्छा स्ट्राइकर है। लेकिन दिक्कत क्या है ना, स्ट्राडा को आप तभी पिक करना जब आप कंफर्मली श्योर हैं ये गोल असिस्ट करके दें, क्योंकि ये बिना गोल असिस्ट के ज्यादा पॉइंट नहीं देगा। तो स्ट्राडा एक तरीके से एक पंट पिक होगा, गोल असिस्ट है ठीक है, बिना गोल असिस्ट आपका ये प्लेयर फ्लॉप हो सकता है। फिलहाल अगर स्टार्ट करता भी है शायद मैं पिक ना करूं, बिकॉज मैं दो अपोनेंट से कतर से अटैकर पिक कर रहा हूं, एक मैं यहां से ले आ रहा हूं वेलेंसिया, इस वजह से स्ट्राडा के लिए मेरे पास स्पॉट भी नहीं बचेगा। तो ये इक्वेडोर की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहां से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। और ये मैंने लिखे हैं इक्वेडोर के, आप देखिए वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के स्टेट।
तो आप ये स्टेट देख लीजिए, इसमें धीरे धीरे आपको सभी प्लेयर्स के नाम दिखाई दे रहे होंगे। अब मैं डायरेक्ट आपको ले चलता हूँ prediction पे। तो फिलहाल इस मैच की जो मेरी prediction है, मैं एक सिंपल वन वन ड्रॉ के लिए जा रहा हूँ। मैं प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, इस वजह से मैं एक वन वन ड्रॉ के लिए जा रहा हूँ। लेकिन अगर मेरे अकॉर्डिंग कतर जीतेगी तो आई थिंक टू वन ऐसी स्कोर लाइन हो सकती है, थ्री टू। अगर इक्वेडोर जीतेगी मेरे अकॉर्डिंग मोस्ट प्रोबेबली जहां तक मुझे लग रहा है one nil narrow score line ऐसी स्कोर लाइन से जीत सकती है। तो अभी के लिए मैं सिर्फ एक ड्रॉ के लिए जा रहा हूं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने डोमिंगज लिए हैं इक्वेडोर के, उनके एक डिफेंडर मैंने लिया स्टुपिनान, दो मैंने डिफेंडर लिए पेड्रो मिगुएल और हसन कतर से। लेकिन आप यहाँ पे हसन वाले प्लेस में ना, जो इक्वेडोर के अभी के लिए मैंने सेंटर बैक्स बताए थे आपको दोनों, हिंकैपी या टोरेस, खासतौर पे टोरेस, इनके साथ जा सकते हैं आप हसन वाले प्लेस में। ये एक आप यहाँ पे डिफेंस सेक्शन में चेंज कर सकते हैं। बाकी मैंने मिडफील्ड में हातिम और अल हेडोस लिए हैं कतर के मिडफील्डर, दो मैंने यहाँ से लिए काइसीडो और प्लाटा। फॉरवर्ड में मैंने एनर वेलेंसिया लिए, अल्मोज अली लिए और अकरम अफीफ लिए। अब यहाँ पे आई थिंक ये तीनों ही मस्ट पिक है, इस वजह से मैं किसी भी चेंज को आपके लिए रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। फिलहाल अभी हम एक वन वन ड्रॉ के लिए बैक कर रहे हैं। अगर आपको इक्वेडोर से सेफ कैप्टनसी ऑप्शन चाहिए तो एनर वेलेंसिया बेस्ट रहेंगे। अगर आपको लग रहा है यहाँ कतर से एक safe captain vice captaincy option, तो अली और अफीफ दोनों ही अच्छे ऑप्शन है। फिलहाल मैंने अपनी कैप्टनसी वेलेंसिया को ही दी है और मैं वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ अकरम अफीफ को, लेकिन आप यहाँ पे अल्मोज अली को भी अपना वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपना कॉल लेना। अगर आप इक्वेडोर को बैक करें, आप वेलेंसिया को कैप्टन करके काइसीडो, प्लाटा या स्टुबिनान में किसी को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इक्वेडोर को बैक करें ना, उस केस में आप स्लो श्योरली हसन वाले प्लेस में एक सेकंड डिफेंडर और पिक कर लेना, या आप चाहे तो तीनों ही डिफेंडर इक्वेडोर के पिक कर सकते हैं अगर आप इक्वेडोर को बैक कर रहे हैं। अगर आप बैक कर रहे हैं कतर को, तो आप अफीफ और अली के कॉम्बिनेशन को, या आपको लगता है अल हेडोस या हातिम में जो ये अच्छा करेगा, इनमें से आप कैप्टन वाइस कैप्टन अपना रोटेट कर सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना होगा हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ऑलमोस्ट पूरा वर्ल्ड कप मैं इसी Telegram Channel में कवर करने वाला हूँ।